मैं वीरों की धरती को, मुरैना की मिट्टी को श्रद्धापूर्वक नमन करता हूं। श्री राम जानकी की, श्री राम जानकी की, बाबा पटिया वाले की, बाबा पटिया वाले की।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुरैना में किया सभा को संबोधित, बोले भाजपा ने दिलाई chambal को नई पहचान। धौलपुर के पड़ोसी जिले मध्य प्रदेश के मुरैना में गुरुवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विजय संकल्प रैली को संबोधित किया। पीएम मोदी ने कहा कि हमने सीमा पर जवानों को खुली छूट दे रखी है। congress ने जवानों के हाथ बांध कर रखे थे। हमने कहा कि वहां से अगर एक गोली चलती है तो यहां से दस गोली चलनी चाहिए, एक गोला फेंका जाता है तो दस तोपें चल जानी चाहिए। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने congress पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि bjp के लिए देश से बड़ा और कुछ नहीं है, जबकि congress के लिए अपना परिवार ही सब कुछ है। पीएम ने कहा कि मुरैना ने हमेशा उन्हीं का साथ दिया है जिनके लिए राष्ट्र प्रथम है। आप सबका उत्साह देखकर मैं कह सकता हूं कि मुरैना आज भी ना अपने संकल्प से डिगा है और ना ही कभी डिगेगा। पीएम ने कहा कि आजादी के समय congress ने धर्म के नाम पर देश का विभाजन स्वीकार किया था। मां भारती के हाथों की जंजीरें काटने के बजाय congress ने मां भारती की भुजाएं ही काट दी, देश के टुकड़े कर दिए थे। लेकिन congress सुधरने को तैयार नहीं है। congress को लगता है कि यही उसके फायदे के लिए सरल रास्ता है। आज एक बार फिर congress कुर्सी के लिए छटपटा रही है। अब कुर्सी पाने के लिए भांति भांति के खेल खेल रही है। congress की पॉलिसी है जो देश के लिए सबसे ज्यादा योगदान, मेहनत और समर्पण करे उसे सबसे पीछे रखो। congress को निशाने पर लेते हुए पीएम मोदी ने कहा, एमपी के लोग जानते हैं कि समस्या से एक बार पीछा छूट जाए तो फिर उस समस्या से दूर ही रहना चाहिए। congress पार्टी ऐसी ही विकास विरोधी और बहुत बड़ी समस्या है। भाजपा ने दिलाई chambal को नई पहचान। प्रधानमंत्री ने कहा, congress ने एमपी को बीमारू राज्यों की लाइन में खड़ा कर दिया था। भाजपा की सरकार ने congress के बनाए गड्ढों को भरने के बाद मध्य प्रदेश और chambal को नई और गौरवपूर्ण पहचान दिलाई है। भाजपा सरकार में हुए विकास को भिंड, मुरैना, ग्वालियर के वो लोग और ज्यादा अनुभव कर रहे हैं जिन्होंने congress का काला दौर देखा है। चार जून के बाद हमारे मुख्यमंत्री मोहन यादव के नेतृत्व में मध्य प्रदेश का विकास और स्पीड पकड़ने जा रहा है।
मुरैना ने हमेशा उन्हीं का साथ दिया है जिनके लिए राष्ट्र प्रथम है। मुरैना ने मन बना लिया है, फिर एक बार, फिर एक बार, फिर एक बार। साथियों, एमपी के लोग जानते हैं कि समस्या से एक बार पीछा छूट जाए तो फिर उस समस्या से दूर ही रहना चाहिए। congress पार्टी ऐसी ही विकास विरोधी एक बहुत बड़ी समस्या है। chambal के लोग congress का वो दौर कैसे भूल सकते हैं? congress ने chambal की पहचान खराब कानून व्यवस्था ऐसे क्षेत्र के तौर पर बना दी थी। उस दौर में congress ने एम पी को देश के बीमारू राज्यों की लाइन में खड़ा कर दिया था।